नमस्ते साथियों, आइए brgkpedia के साथ अपने सामान्य ज्ञान में महारत हासिल करें। आपके लिए पहला सवाल होगा, कौन सा पक्षी केवल बारिश का ही पानी पीता है? आपके लिए ऑप्शन होंगे ए कोयल, बी चातक, सी बगुला या डी मोर। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी चातक। चातक वह पक्षी है जो केवल बारिश का ही पानी पीता है। आपके लिए सवाल होगा, स्वामी विवेकानंद का वास्तविक नाम क्या था? आपके लिए ऑप्शन होंगे A Vivekananda, B Narendranath Dutt, C Devdutt या डी कृष्णदत्त। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी नरेंद्रनाथ दत्त। स्वामी विवेकानंद वेदांत के विख्यात और प्रभावशाली आध्यात्मिक गुरु थे। उनका वास्तविक नाम नरेंद्रनाथ दत्त था। आपके लिए सवाल होगा, कौन सा जीव भूख लगने पर कंकड़ पत्थर सब खा लेता है? आपके लिए ऑप्शन होंगे ए घड़ियाल, बी मगरमच्छ, सी केकड़ा या डी कछुआ। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी मगरमच्छ। एक्सपर्ट्स का कहना है कि मगरमच्छ छोटे छोटे कंकड़ पत्थर भी खाता है जो पेट में जाकर भोजन को पीसने का काम करते हैं। आपके लिए सवाल होगा, जनपद में जाति प्रथा किस पर आधारित थी? आपके लिए ऑप्शन होंगे ए धर्म पर, बी जन्म पर, सी व्यवसाय पर या डी आय पर। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी जन्म पर। जनपद में जाति प्रथा जन्म पर आधारित थी। आपके लिए सवाल होगा, भारत में सबसे पहले टैक्सी सर्विस किस जगह शुरू हुई थी? आपके लिए ऑप्शन होंगे ए मुंबई में, बी दिल्ली में, सी कोलकाता में या डी चेन्नई में। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए मुंबई में। भारत में सबसे पहली टैक्सी सेवा जनवरी 1911 में मुंबई, जो उस समय बॉम्बे के नाम से जाना जाता था, में शुरू की गई थी। आपके लिए सवाल होगा, समय सारणी के सिद्धांत को किस महान वैज्ञानिक ने सूत्रित किया था? आपके लिए ऑप्शन होंगे ए आइजक न्यूटन ने, बी एल्बर्ट आइंस्टीन ने, सी गैलीलियो गैलीली ने या डी निकोला टेस्ला ने।
आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी एल्बर्ट आइंस्टीन ने। एल्बर्ट आइंस्टीन ने समय सारणी के सिद्धांत को सूत्रित किया था। आपके लिए सवाल होगा, दुनिया का सबसे पहला मोबाइल फोन किस कंपनी ने बनाया था? आपके लिए ऑप्शन होंगे ए सैमसंग ने, बी नोकिया ने, सी मोटोरोला ने या डी सोनी एरिक्सन ने। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी मोटोरोला ने। दुनिया का सबसे पहला मोबाइल फोन मोटोरोला कंपनी ने बनाया था। आपके लिए सवाल होगा, कालबेलिया किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? आपके लिए ऑप्शन होंगे ए गुजरात का, बी महाराष्ट्र का, सी केरल का या डी राजस्थान का। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी राजस्थान का। राजस्थान का प्रसिद्ध लोक नृत्य है कालबेलिया। आपके लिए सवाल होगा, किस फल के बीज को खाने से बिल्ली की मौत हो जाती है? आपके लिए ऑप्शन होंगे ए अमरूद के, बी पपीता के, सी सेब के या डी खरबूजा के। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी पपीता के। पपीता के बीज को खाने से बिल्ली की मौत हो जाती है। आपके लिए सवाल होगा, महाभारत के युद्ध का प्रमुख कारण क्या था? आपके लिए ऑप्शन होंगे ए धर्मक्षेत्र का युद्ध, बी धन धान्य के लिए, सी राजसत्ता की भीषण लालसा या डी पराधीनता की स्थिति। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी राजसत्ता की भीषण लालसा। राजसत्ता की भीषण लालसा था महाभारत के युद्ध का प्रमुख कारण।
वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्ते।